क्रिश्न क्या है बहुत आसान होगा अपनी आम भाशा में कह देना कि सत्य है क्रिश्न पूर्ण है क्रिश्न लेकिन अपूर्ण पूर्ण की बात करें यह शोभा देता नहीं बात करने आले तो हम ही है अपूर्ण तो पूर्ण की बात भी करेगा तो पूर्ण को पूर्ण ही बना डालेगा इसी लिए गीता भर के पूर्ण कम से कम हमारे लिए तो अधूरे हैं द्वारका के कृष्ण या कुरुक्षेत्र के कृष्ण से हम अपूर्णों का काम तो नहीं चलेगा वहां जो कुछ है वो सत्य है लेकिन असत्य के लिए सत्य अधिक से अधिक एक सिधान्त हो सकता है जीवन नहीं हो सकता सांस नहीं हो सकती उठना नहीं हो सकता आपने जो प्रस्तुति देखी उसके छै छोटे खंड थे पहले में है कि कृष्ण ने पूरा पहाड़ ही उठा लिया दूसरा कहता है कि मा ने पकड़ करके बान दिया शरारत कर रहे थे तीसरे पर आते हैं उन्हां पता चलता है कि क्षंता इतनी है कि कंस पर भारी पड़े कंस कर दिया तुरंत चौथा धर्शाता है कि वो प्यां उन्हाना कर रहे हैं दोड़ा रही है खेल रही है पांच्वा कहता है कि अर्जुन यहां कौन है जो आसकता है और कौन है जो जा सकता है कौन है जो यहां कभी नहीं था पर आप कौन है जो है नया आज जाएगा कि अ कि ना किसी का जन्म है ना किसी की मृत्व है ना आना है ना जाना है और और ततकाल ही छठा हमको दिखाता है कि कि विर्यक अक्षण है प्रस्थान करना है मत्रा की ओर और कृष्ण भावा वेग में व्याकुल है किसी भी साधारण प्रेमी की तरह विदाई के अक्षण पर रो रहे हैं कि इन दोनों को एक साथ लेना पड़ेगा है है कि सक्थ्य कि मात्र कृष्ण कि नहीं हो सकते हैं यह यूं कहलेजिए कि राधा से वियुक्त कृष्ण सत्य नहीं हो सकते हैं कि प्रिश्ण और राधा जब एक साथ हैं हमारे लिए तो तभी सकते हैं यह बहुत प्रासंगिक हैं इसके परिणाम क्या है जीवन में इसके माइने क्या हैं उसको अभी हमाइन दे हैं हम दो तरह की गलतियां करते हैं पहला जब हम क्रिश्ण को फूनामतार रूप में परिभाशित करते हैं तो हम क्रिश्ण के अद्वायत में समस्त द्वायत को देखना भोल जाते हैं हमारे लिए क्रिश्ण मात्र गीता के क्रिश्ण हो जाते हैं जब आप कहें कि क्रिश्ण सकते हैं तो आपने कुछ गलत नहीं कह दिया पर तब उपस्थित है क्रिश्ण दे निराकार है तो राधा साकार है क्रिश्ण दे आत्मा है तो राधा मन है और यदि इतनी इस पश्टता से न देखा जाता हो यदि एक में दो को देख पाने की द्रिश्ण न हो अगर द्वयत में द्वयत सम्मिलित न दिखता हो तो अलग-अलगी देख लें पर फिर दोनों को एक साथ देखें मैंने आज का ये विशय लेना प्रासनिक इसलिए समझा क्योंकि आध्यात्मिक्ता के नाम पर ये विभाजन हमें बड़ा भारी पड़ता है हम परम प्रेम को प्रेम से अलग आत्मा को मन से अलग बोध को विचारों और भावनाओं से अलग और सत्य को संसार से अलग और क्रिश्न को राधा से अलग और शिव को शक्ति से अलग करके देख लेते हैं जैसे दो कमरे हों जैसे दो अलग अलग इकाईया हों कि दो तरह के परणाम आते हैं कि परणाम यह आते हैं कि कुछ लोग अपने आपको अध्यात्मिक खोशित कर देते हैं कुछ लोग अपने आपको संसारिक खोशित कर देते हैं दोनों ही गलती कर जाते हैं कुछ कहना यह शुरू कर देते हैं कि हमें तो सत्य से सरोकार है संसार से में क्या लेना देना और संसार में जो कुछ है वो जूटा है नकली है और कुछ कहना शुरू कर देते हैं कि यह सामने हैं यही असली है इसी में जी ओ, इसी में खाओ, पियो और इसी में एक दिन खत्म हो जाओ दोनों ने ही सीमा खींचती हैं, दोनों ने ही दो टुपड़े कर दी हैं, दोनों ही सत्य और संसार को, खृष्ण और राधा को एक साथ नहीं देख पाएं और एक साथ देखना होगा एक साथ नहीं देखना होगा, तो बहुत रूखापन रहेगा आत्मा सिध्धान्त रूप में सत्य हो सकती है पर आपको जीना तो मन में ही है सत्य होगा कुछ जीना तो आपको संसार में ही है दोनों को अलग अलग देखेंगे तो या तो आप अपने आपको संसार ही घोशित कर देंगे सत्य में जीता हूँ संसार से कोई लेना देना नहीं या आपका संसार सत्य वहीन रहेगा फिर उस संसार में कोई बात नहीं रहे गयों मुर्दा रहेगा। केंद्र पर कृष्ण बैठे हो लेकिन परिधि पर तो गत्य नाच राधा का ही रहेगा। केंद्र पर जो प्रिष्ण है उसको आप जान सकते नहीं क्योंकि उमन से आगे की बात है। आप लाख कहते रहें सत्य सत्य आत्मा आत्मा पर ना सत्य बात करने से पकड़ में आने वाला है ना आत्मा कोई पडार्थ है कि उसका चिंतन कर लिया जाए। या कि वो ज्यान बनकर मन की पकड़ में आ जाए। सत्य का तो एक ही लक्षण एक ही प्रमान और एक ही अवतार है और वो है संसार। ठीक इसी तरीके से कृष्ण को भी कभी सीधे सीधे जाना नहीं जा सकता। कृष्ण को जानेगा वो राधा के मात्यम से ही जानेगा। कृष्ण को ज़िए आपको जानना है तो कृष्ण के संबंधों को देखना पड़ेगा। कि प्रिष्ण के संबंधों में परम संबंध है कृष्ण और राधा का संबंध। सत्य को ज़िए आपको जानना है तो आपको संसार में बैठना पड़ेगा। संसार को पैनी तिष्टी से देखना पड़ेगा। इसी लिए कई संबंधाएं हैं निम्बार्क से शुरू हो के आज तक जिन्हों ने राधा को बहुत महत्तों दिया है। कृष्ण के बरावर ही महत्तों दिया है। राधा का नाम कृष्ण से आगे रखा है। इसलिए नहीं कि राधा का दर्जा श्रेष्ट है। बलकि इसलिए क्योंकि निरे कृष्ण, कोरे कृष्ण हमारे किसी काम के नहीं है। जब मैं कृष्ण कह रहा हूं तो आशाय समझेगा सत्पिर, आत्मा। अध्यात्मिक मन, तधा कथित अध्यात्मिक मन ये गलती कूप करता है। वो सीधे सत्ते की और जाना चाहता है। मन के पास ना ऐसी क्षंता है, ना ऐसी सोजधा है कि वो सीधे सत्ते की और जा सके। उसको तो संसार से ही गुजरना होगा। पर बड़ा अकरशक लगता है कि मैं सीधे समझ जाऊं, मैं सीधे बोध की दरब चला जाऊं, बोध है जी चाहिए, समझ है जी चाहिए, तो आपको विचारों और भावनाओं के चक्रवियू में से होकर गुजरना पड़ेगा, जो हसी से और आसों से और मिलन से और वियोग से होकर गुजरने को तयार नहीं है, वो कभी बोध तक नहीं पहुँच सकता, जिसने विचारों को ठुकरा दिया, जिसने भावनाओं को ठुकरा दिया, जिसने राधा को ठुकरा दिया, वो कभी कृष्ण तक नहीं पहुँच सकता, वो कभी सक्ते तक नहीं पहुच सकता जिसे हम सधारण आदमी सधारण मन कहते हैं वो चूक ये करता है कि भावनाओं और विचारों में उल्जा रह जाता है ये सोच करके कि यही आदे हैं यही अंत हैं इन से आगे कुछ है ही नहीं तो प्रवेश तो करता है चक्रवियू में पर निकलने की ना उसकी इक्षा होती है ना उसके पास कोई उपाय होता है और नहीं निकल पाने की दृष्टी वो संसार में उलज़ता तो है पर उल्जाओ से बाहर आने का उसका ना इरादा होता है ना इक्षा वो उलजने के लिए उलजता है, वो सोचता है उलजाओ ही जीवन है और फिर जब उलज उलज के हैरान हो जाता है तो एक दिन वो घोशिट कर देता है कि अब मैं धार्मिक हुआ अब मैं सत्य की शरण में जा रहा हूँ, अब मैं परमात्मा की शरण में जा रहा हूँ, अब तो मात्र ग्रंथ पढ़ूंगा, अब मुझे विचारों से, भावनाओं से, धैनिक जीवन से, सांसारिक क्रियाओं से कोई लेना देना नहीं, अब तो भहिशकार है विचार का, मुझे इंसे क्या लेना देना, ये सब तो सागर में उठती लहरे हैं, हम तो सीधे सागर तक जाएंगे, लहरों के बिना कौन सा सागर देखा है आपने, और लहरे यदे हटा दें तो आपके लिए कौन सा सागर वर्षता है, दोनों ही गल्पिया है, विचारों भावनाओं मे उलज के रह जाना जितनी बड़ी गल्ती है, उससे ज्यादा बड़ी गल्ती है, संसार का मन का परित्याग करना, उसको निक्रिष्ट समझना, उसका भहिशकार करना, बात आती ही समझना, आध्यात्मिक्ता का मतलब रूखा हो जाना नहीं होता, आध्यात्मिक्ता का मतलब ये भी नहीं होता है कि कह दिया जाए कि विचार तो संसकारों की देन हैं विचार तो भारी प्रभावों की देन हैं इसलिए विचार कोई निंदनिय चीज है उच्छी चीज है हमें तो निर्विचार चाहिए मन को निर्विचार जैसा कुछ सुलब नहीं होता निर्विचार का अर्थ इतना ही होता है कि विचार की तह तक चले गए निर्विचार का अर्थ इतना ही होता है कि राधा के हृदय तक चले गए पूरी गहराई तक चले गए राधा विचारों का नत्य है उसके हृदय तक चले गए और जब निर्विचार के हृदय तक जाना हो तो शुरुवात विचार से ही करनी पड़ेगी राधा के हृदय तक जाएंगे तो वहीं पर कृष्ण को पाएंगे अन्यथा कहीं नहीं मिलेंगे कि कृष्ण इसी लिए कि सभी अवतारों में अनूठे हैं क्योंकि पूरे हैं वहां उंचा से उंचा ज्यान है आसमान में गीता की उड़ान है तो धर्ती के साथ लगाव भी है क्रिश्ण जितने आसमान के हैं ठीक उतने ही मिट्टी के भी हैं वहां यदे आपको वो सब मिलेगा जो आदमी के लिए असमभव लगता है तो वहां वो सब भी आपको उतनी प्रचुरता से मिलेगा जो किसी भी आम आदमी के जीवन में लगातार मौजूद होता है क्रिश्ण अति विश्ष्ट भी हैं और अति साधारण भी दोनों एक साथ है हम गलती कर बैठते हैं कि हम विश्ष्टता को साधारणता का विपरीत समझ लेते हैं तो हमें जब सत्य की प्यास उठती है तो हम कहते हैं कि सत्य तो इतना विश्ष्ष्ट है कि वो सबकुछ जो साधारण है जीवन में उसे तो छोड़ना पड़ेगा उसके बाद गलतियों पर गलतियां होती है कभी ये गलति होती है कहतेते हैं कि जो साधारण उस छोड़ा तो जाएगा नहीं तो सत्य की उत्कंठा ही त्याग दो और कभी उससे बड़ी गलतिये कर बैठते हैं कि जो साधारण है उसको छोड़ने की कोशिशी कर डालो दोनोई चूक हैं आप कहें कि साधारण छोड़ा नहीं जाएगा तो फिर सत्य ही छोड़ दो तो ब्योपूफी है और आप कहें कि नहीं सत्य बहुत प्यारा है बुला रहा है तो जो को साधारण है उससे त्याग दो यह और बड़ी जब मैंने आप से पूछा आपके सत्य की शुरुवात में कि क्या देखा आप में तो हम में से कि यह एक ने कहा कि विरोधा भास का नाम सच्ची अध्यात मित्ता है यह विरोधा भास नहीं है यह द्वायत की बात नहीं है भागवत गीता और भागवत पुरान द्वायत के दो सिरे नहीं है यह दिखते विपरीत हैं एक हैं बलकि इन में से एक दूसरे से उद्भूत हो रहा है मात्र वो जो गीता का बोध रखता हो मात्र वो ही बिना डरे बिना हिचके अनुभाव में उतर पाएगा जो गीता का प्रवर्तक है सिर्फ उसमें इतना साहस हो सकता है कि वो संसार को पूरी तरह जीए सिर्फ वो जो अच्छे से जानता है कि आत्मा ना आती है न जाती है और यहां कुछ भी ऐसा नहीं है जिससे बंधा जाए जिससे पकड़ा जाए सिर्फ वो ही अपने आपको पूरी तरह से बंधने के लिए प्रस्तुत कर सकता है यह बात आपको विरोधाभासी लेगे यह कांट्रडिक्ट्री लगेगी पर इस बात को समझिएगा हम तो पूरी तरह बंध भी नहीं पाते क्रिश्न को आपने रोते देखा हम रो कहां पाते हैं क्रिश्न को आपने नाचते देखा हम नाच कहां पाते हैं कि व्रंदावन में वही नाच सकता है जिसके रिदय में गीता पहले बैठी हुई हो यह विरोधी बाते नहीं है जब रिदय में सत्य बैठाव होता है जो किसी से ना अकरशित है ना विकरशित है ना राग है ना द्वेश है तब मन और शरीर बिना डर के अपने आपको प्रस्तोत कर सकते हैं कि अब हम तयार हैं रिष्टों में उतरने के लिए हमें अब ये डर नहीं है कि रिष्टे हम पे हावी हो जाएंगे और ना हमें ये लालच है कि हम रिष्टों से कुछ उगाह लें कुछ पा लें हम तो रिष्टों में भी पूरा कहां उतर पाते हैं और उस पर दावा हमारा ये कि गीता मत पढ़ना नहीं तो रिष्टे तूट जाएंगे यहां बहुत होता है लोग आएंगे कहेंगे देखी अभी तो हमारा भेटा मुश्किल से 25 का है आपके आने लग गया है ये बात कुछ ठीक नहीं है आप अपनी शर्त पर वारता कर रहे थे ऐसे तो वो संसार से ही रिमुख हो जाएगा दोस्त आप नहीं रखेगा शादी वया नहीं करेगा ये हमारा खयाल है आध्यात निक्ता के बारे में कि अगर सत्य जीवन में आ गया तो संसार हमसे छूट जाएगा वस्त इस्थिति इसकी उल्टी है जब सत्य जीवन में होता है सिर्फ तभी आप संसार में डूब सकते हो सत्य निष्ठ मन से संसार छूटता नहीं है वो संसार में डूबता है और सत्य हीन मन संसार में कहने को तो रहता है पर उखड़ा उखड़ा डरा डरा उसकी हिम्मत ही नहीं पड़ती कि वो संसार में पैट सके उसके लिए संसार एक डरावना सपना होता है उसके लिए संसार एक अंजानी अपरिचित जगह होती है जहां खतरा ही खतरा है वो दूर दूर से छूता है वो ठिटक ठिटक के कदम बढ़ाता है हमारी ही तरह वो सड़क पर निकलता है तो ऐसे जैसे कि कोई आकर लूट जाएगा वो दफ्तर में होता है, चाहे घर में होता है, चाहे बाजार में होता है उसको सदा आशंका बनी रहती है कि कुछ अन्होनी न हो जाए अभी कितनी मज़ेदार बात है सत्य की और हम इसलिए नहीं भड़ते कि संसार छूट न जाए और आपसे पूछा जाएगी तुम ये बता हो कि संसार तुम्हें मिला कब था जो छूटेगा छूटने का सवाल तो तब पैदा होता है जब तुम्हें मिला हो तुम्हें मिला है कि छूट जाएगा दर के मारे आते नहीं हो, एक ही डर है तुमको कि पता नहीं क्या हमसे छिन जाएगा, तुम्हारे पास है क्या कि छिन जाएगा, जैसे कोई खड़ा हो भिक्षा पातर लेते, विखारी, और उसको तनाव हो रहा है, और उसका रत्चाप बढ़ रहा है, आज लुट न जाओं, संसार तुम्हें मिला है कि तुम लुटोगे, तुम्हारे पास है क्या छिन लायक जो कोई छीन लेगा, लेकिन नहीं, गीता से डर लगता है, गरंतों से डर लगता है, कबीर और नानक से डर लगता है, कृष्ण मूर्ती रूखे लगते हैं, सब क्यों? कि इनके पास गए, तो दुनिया छिन जाएगी, कौन सी दुनिया? जो हमें कभी मिली ही नहीं, वो छिन जाएगी. कृष्ण के इन दोनों रूपों को एक जानियेगा, कृष्ण गीता में अर्जुन से जो कह पाते हैं, युद्ध के मेहदान पर वो अडिग रह पाते हैं, तो इसी लिए, क्योंकि राधा के सामने नक्मस करते हैं, परम युद्धा है कृष्ण, लड़ पाते हैं, दृड़ रह पाते हैं, तो इसी लिए, क्योंकि रो भी पाते हैं, क्योंकि बहुत नर्म हैं, बहुत मुलायम हैं, मां से ठीठोली करते हैं, गोकल छोड़ने के बाद कहानी कहती हैं, कहानिया ही हैं, लेकिन बताती हैं कुछ, कहानी कहती हैं कि एक बार और मिले थे राधा से, तब बहुत आगे बढ़ चुके थे, आठ पत्नियां अश्त भर्या हो चुकी थी, मुलाकात होती है राधा से उनकी द्वारका में, और न कृष्णे एक शब्द बोलते हैं, न राधा, और बस आच्वों की धार है, और ये वो कृष्णे है, जो अरजुन से कह रहे थे, कि उठा गांडी और मार, सामने भले तेरे परिजन हो, पर मार, इन दोनों बातों को अलग-अलग मत देखिएगा, लाउद्जू ने पानी को पत्थर से ज्यादा बली बताया है, क्रिश्ण पूरे इसी लिए हैं क्योंकि वो पानी और पत्थर एक साथ है, कभी वहाँ आसू की धार है, बह रहा है पानी, और कभी वो बज रहे हैं, ऐसा लगता है जैसे भावहीन हो, पीम को इशारा दे रहे हैं कि खत्म कर दो दुरियोधन को, भले ही मियमो का उल्लंगन होता है लेकिन मारो, फिर चाहे द्रोन हो कि भीश्म हो कि जैदरत हो क्या फर्क पड़ता है किसको परवाय नहीं दिखता की युद्ध किसी भी कीमत में जीता जाना चाहिए। क्या अंतर पड़ता है कि कर्ण बुआ का ही लड़का है। अभी उसका पहिया फसा हुआ है अर्जुन यही मौका है मार दे। और यह वो क्रिश्न है जो जरा से मक्षन के लिए मिट्टी में लोट पोट हुए जा रहे हैं। और कोई नहीं दे रहा तो उसका आचल खीच रहे हैं पाओं पकड़ रहे हैं। एक ही क्रिश्न है, इनको दो मत समझिएगा। चूंकि उन्हें आता है मिट्टी में लोटना, क्योंकि उन्हें आता है रूठना, मनाना, ठिठोली करना, मनुहार करना। इसलिए उन्हें आता है युद्ध जीतना। जिसे मिट्टी में लोटना नहीं आता वो कभी आकाश की उड़ान भी नहीं भर पाएगा हमारी विडंबना यह है कि हम आकाश और धर्ती को अलग-अलग देखते हैं विभाजन कर देते हैं और यह दुर्घटना धार्मे का अध्यात्मिक लोगों के साथ जड़ा ज्यादा होती है खास तोर पर ज्ञान मार लियों के साथ विचारों से हसा ही नहीं जाता है हसना यह तो चहरे का दुरूपयोग हो गया तुम हस कैसे सकते हो संसार में इतना दुख है तुम हस कैसे सकते हो संसार मिध्या है तुम हस कैसे सकते हो सुख तो द्वैत का एक जूठा धुरूब है जिसे सुख मिलेगा उसे दुख भी मिलेगा तुम हस क्यों रहे हो हसके तो तुम दुख का साधन तयार कर रहे हो कृष्ण हसते भी है कृष्ण रोते भी है और इसी कारण कृष्ण हसने और रोने दोनों के पार निकल जाते हैं और पार निकलने कार्थ प्रिपा करके इमस महिली जेगा कि अब ना हसेंगे ना अब रोएंगे पार निकलने कारत होता है कि अब हसी में भी गहराई है और रूदन में भी गहराई है उस गहराई को सत्य कहते है जो भी आप कर रहे हो जब उसमें गहराई होती है उस गहराई का नाम सत्य सत्य ये नहीं है कि जो कर रहे हो करना छोड़ो सत्य की तलाश करो सत्य कहीं मिलेगा नहीं जिन्होंने भी सत्य की तलाश की है या तो उन्हें मिला नहीं है या उन्होंने जूट बोल दिया है कि मिल गया इमानदार रहे हैं तो मान लिया है कि हमें तो नहीं मिला और प्रपंची रहे हैं तो घोषणा कर दिये कि हमें मिल गया है आओ भक्तों प्रसाच चड़ाओ सत्य को खोजने पर सत्य कभी नहीं मिलेगा संसार में डूप जाओ सत्य सामने ही है सत्य साथ ही है सत्य तुम्हारे केंद्र में ही है देखना हमें यह होगा कि हम किन किन तरीकों से जीवन का निशेद करते हैं हम किन किन तरीकों से अनुभवों में वरजनाएं डालते हैं हम कैसे सीमाएं खीचते हैं कि क्या करना है क्या नहीं हम कैसे अपने लित्य कर लेते हैं क्या व्यवहार योग्य है, क्या आचरण योग्य है, और क्या करनी यह नहीं है, व्यवहार योग्य है, और क्या करनी यह नहीं है, व्यवहार योग्य है, व्यवहार योग्य है, क्या करनी यह नहीं है, व्यवहार योग्य है, व्यवहार योग्य है, क्या करनी यह नहीं है, व्यव अथिक स्थिति तुम्हारे पास इतने पैसे हैं तुम पैदल क्यों चल रहे हो कि वर्ण लिंग कि धर्म कि देशकाल स्थान कि नेतिक्ता शिक्षा कि यह सब हमको बताते हैं कि कुछ अनुभव कुछ आचरण अनुगमनिये हैं कर डालो और कुछ ऐसे हैं जो निशिद्ध हैं जिनकी पूरी वर्जना है कर मत डालना यही पर हम कृष्ण से चूप जाते हैं कृष्ण को आश्रम वर्ण लिंग आयू आर्थिक स्थिति कि इनका कुछ खयाल नहीं है कृष्ण इस पर नहीं चलते कृष्ण तो कृष्ण पर चलते हैं राधा कृष्ण से उम्र में दस साल बड़ी थी बड़े विवरण है एक विवरण कहता है कि राधा शादी शुदा थी विवाहिता थी किसी की एक विवरण कहता है कि राधा कृष्ण के रिष्टे में ही थी एक मीठी कहानी है जो कहती है कि कृष्ण गए और जाके यशोदा से नंद से संदीपनी रिषी से कह रहे हैं कि मुझे तो राधा शादी करने और वो लोग जितने तर्क देते हैं इस विवाह के विरुद्ध उनसे पता चलता है कि कितना बेमेल जोड़ा था ऐसा बेमेल संगम जिसे आम आदमी दूर दूर ही रहे जिससे कोई बहुत सुन्दरी न थी राधा कृष्ण ग्राम प्रमुख के बेटे थे राधा बड़े साधारण धर से थी उन्हें ये तब परवाह नहीं है वो नहीं देख रहे हैं कि सुदामा कौन है वो नहीं देख रहे हैं कि गरीब है बहुत पहले का दोस्त है ना उनके लिए समय माइने रखता है ना आर्थिक स्थिति माइने रखती है वो नहीं कहते हैं कि मैं ये क्यों करूँ कि अपनी पूरी सेना उसको ही दे दूँ जो मेरे विरुद्ध लड़ने वाला है हमारा आचरण हर तरीके से प्रभावों से संसकारों से परमपरा से और यदि इन सब से नहीं तो कम से कम हमारी सीमित बुद्धी से जरूर संचालित होता है क्रिश्न सिर्फ क्रिश्न से संचालित होते हैं क्रिश्न के लिए कहीं कोई सीमा नहीं है प्रुक्मिनी का विवाश शिशुपाल से होने जा रहा है क्रिश्न कहते हैं ठीक प्रुक्मिनी का हरण होता है और ले आते हैं और हो गया विवाश और ऐसा नहीं कि अपनी बारी है तो कर डाला फिर अपनी बहन का भी होई हाल देखते हैं कि अर्जुन के फ्रेम में हैं तो गहते हैं ठीक अर्जुन ले जाए तू ठा करके ले जा इसको और मैं तेरा सहायक बनूँगा उनके लिए कोई वर्जना नहीं है बाद में बलराम बहुत उचलकूत मचाते हैं तू ने अपनी ही बहन का अभरण करा दिया तो शांत करा देखते हैं कोई बार को ठीक है कृष्ण के लिए सिर्फ एक गुरु है कृष्ण, सत्य वो और किसी को अपने उपर हावी नहीं होने देते संसार उनके लिए एक खुला मैदान है हमारे लिए संसार में सीमाई ही सीमाई हैं, रिखाएं ही रिखाएं हैं एक राजा है उसने सोलह हजार महिलाई क्याद कर रखी हैं और तब सामाजिक प्रमपरा कुछ इस तरीके की थी कि अगर एक बार कोई स्तरी इस तरह से किसी के हाँ पर क्याद कर ली जाए तो फिर वो समाज से जरह भहिश्क्रत हो जाती थी क्रिश्ण करते हैं ठीक है वो उन सब को हाँ से अजाद कराते हैं और भोशित कर देते हैं कि यह सब मेरी पत्मियां नहीं इसा नहीं कि क्रिश्ण को उन से व्या करना था यह तरीके से उन सब इस्त्रियों का पुनरवास हो रहा है रियावेलिटेशन पर क्रिश्ण को यह करते हुए जरा भी सोचना नहीं पड़ता है कि इसका अंजाम क्या होगा मैं यह कैसे कर सकता हूं वो जीते हैं वो पूरी तरह जीते हैं और प्रतिक्षण जो उचित है उनके माध्यम से होता रहता है वो इस बात की भी परवाह नहीं करते कि एक मौके पर जो उचित लग रहा है किसी और मौके पर वो अनुचित हो सकता है उसका विप्रीद भी करना पड़ सकता है कृष्ण किसी दूसरे को तो अपना नियंत्रक बनाते ही नहीं है स्वयम अपने द्वारा पहले किये गए कर्मों को भी वो अपने उपर नियंत्रक नहीं करने देते अपने से ज्यादा बली एक सेना देखी कृष्ण ने का ठीक लड़ाई नहीं करेंगे पीछे हट जाते हैं रडशोड कहलाते हैं और कौर्वों की भी जो सेना है उसका जो वर्णन मिलता है पांड़ों की सेना से डियोड़ी है पर अर्जुन से कहते हैं तू लड़ा रहे हैं मैं तेरे साथ हूं पूछने अला ही सवाल पूछ सकता है कि अगर लड़े ही रहना होता है तो स्वयम पीछे क्यों होटे थे पर उनके लिए आचरण कोई विवस्था नहीं है उनके लिए आचरण एक सहज तातकालिक मुलत्य है विवस्था नहीं है वो इस तर्ग को कभी स्वीकार ही नहीं करेंगे कि पहले ऐसा किया था तो अब भी ऐसा करो स्वयम दूद्ध बनके जाते हैं कौर्वों के दर्वार में रात सभा में द्यूद्धन उन्हें अपमानित भी करता है क्याज करने की कोशिश भी करता है तब भी जो सूसम्मति हो सकती है वो देते हैं यहां तक कह देते हैं कि रख लो तुम पूरा राज्य रख लो पांडवों को बस पांच गाउं देतो हम युद्ध नहीं चाहते हैं बड़ा घाटे का सौधा होता ही है आप देख रहे हैं क्रिश्न ने क्या बात कह दी थी कि तुम पूरा राज्य रख लो और भुरहत राज्य था हम थोड़ी की जगह देदो हम उतने में शांत रह लेंगे पर जब अब परिहार हो जाता है युद्ध जब दिख जाता है कि अब टल नहीं सकता तब कहते हैं कि अब तो पूरा लेंगे और पूरे से रंच मात्र भी कम नहीं अब पूरा लेंगे कौरवों का न सिर्फ विनाश होना चाहिए बलकि जड मूल से विनाश होना चाहिए पूरे तरीके से हार ही चुके थे कौरव कि तुर्योधन को अंत्रत्म बंदी भी बनाया जा सकता था एक सरोर में जाके छुप गया था कि कुई विशेश आवशक्ता नहीं थी कि अब उससे युद्धी किया जाए न सेना है न साथी है निकालो बहार पकड़ करके डाल दो कारागर में पर नहीं अब जब युद्ध हुआ है तो पूरा होगा और दुर्योधन तो है जाना होगा कोई पूछ सकता था कि सिर्फ कुछ दिन पहले महीना भर भी नहीं हुआ क्रिश्न आप इसी दुर्योधन के दर्बार में खड़े होके कह रहे थे कि तुछ ले ले तो है जो चाहिए हम लड़ना नहीं चाहते तुछ से और आज आप उसे जीने भी नहीं देना चाहते हैं बड़ी विसंगती है बड़ा विरोध है पर विसंगती और संगती की बातें तो वो करे ना जिन्हें ठीक इसक्षण बोध का प्रकाश उपलब्ध ना हो विसंगती तो तुलना करने पर ही पता चलती है ना कृष्ण तुलना करके नहीं जीते कृष्ण ये नहीं देखते कि पहले ऐसा तो अब ऐसा होना चाहिए कृष्ण मात्र इस क्षण की सम्यक्ता में जीते हैं कोई तुलना नहीं अभी जो उचित है वो होगा पहले कुछ हुआ होगा हमें याद न दिलाओ पहले क्या किया थ हमारे सामने लेके ही मताओ कि पहले क्या बोला, पहले कैसे जीए, हमें तो अभी का पता है, जिस व्रिंदावन में कृष्ण की बांसुरी गूंचती थी, जिस यमुना के तट पर क्रिश्ण का मेला लगता था, उस व्रिंदावन से एक बार पाउं बाहर निकालत जीवन भर लोटके नहीं आए, कोई पूछता कि क्या बेवफाई कर रहे हो, तब तो कहते थे कि यमुना, गया, गोपियां और माखन, यही है मेरा जीवन, और अब ऐसा बाहर निकले, राज्य में और राजनीत में, और बड़े-बड़े मसलों में, ऐसे लिप्त हुए, कि व्रिंदावन की सुधी नहीं लिए, और यह ताना कृष्ण को मारा भी गया, हस दिये, मुस्कुरा दिये, प्यारो दिये, लेकिन अतीद को पैमाना नहीं बनाया, यह नहीं कहा कि एक लकीर चली आ रही है, तो उसी लकीर को आगी खीचना है, हम जी नहीं पाते पूरा, क्योंकि हमने जीने के इर्द गिर्द बहुत सारे दाइरे बना रखे है, बिना करे हमें पता होता है कि क्या करना उचित है और क्या करना अनुचित है, बिना जीए हमें पता होता है कि कैसे जीना है और कैसे नहीं जीना है, हद्वयत के कॉलेजों में कारिक्रम चलते हैं अब जाना कम हो गया कुछ साल कहले तक खूब जाता था तो हां यही लगके लगकियां 18 साल 20 साल तो अपने भविश्य की चर्चा करें क्या करना है नौकरी करनी है तो यह कैसे पता नौकरी करनी है नौकरी तो करनी होती है ने तुम्हें कैसे पता तुमने पहले कभी की है ने करी तो नहीं है पर करनी है तुम्हें कैसे पता कि अच्छी चीज है नहीं पैसे कमाने होते हैं पैसे शाथ जरूरी होते हैं तुम्हें कैसे बता कि कितने कमाने हैं और कितना जरूरी हैं अभी तो बस इतने से ही हैं, तो इतने से के लिए तुम्हें कोई बड़ी भारी नौकरी का आयोजन करना पड़ेगा, नहीं पर नौकरी तो करनी है, मैं कोई नौकरी खिलाफत नहीं कर रहा हूँ, पर बात के मर्म तक जाईए, मैं ये समझना चाहता हूँ, कि एक 18-20 साल के लड़के को उस उम्र में ही ये कैसे पता है, कि उसे अपना बाकी जीवन नौकरी करते हुए बिताना है, वो 18-20 साल के लड़का हम है, हमें बिना जीए पता होता है कैसे जीना है, हमें बिना जीए पता होता है कि कैसे नहीं जीना है, 18-20 साल के हैं, नौकरी करनी है और क्या करना है, शादी करनी है, कैसे पता शादी करनी है, कोई न पताता तुम्हें कि शादी करनी होती है, तो तुम स्वयम ये फैसला करते हैं कि शादी करूँगा, शादी माने क्या, न ने वो एक लड़की के साथ रहा जाता है, जिंदगी भर, रहस्ती बचाई जाती है, बाल बच्चे आते हैं, तो किसी लड़की से प्रेम का संबंध होता है, उसके साथ रहते हैं, व्याब, इसको कहते हैं, हाँ, आज तक किसी लड़की से कोई संबंध रहा है तुम्हारा, नहीं जी, वो तो गंदे बच्चों एकाम होते हैं, मम्मा ने मना करा था, लड़कियां चिची, तू कभी किसी लड़की के 10 मीटर के दाइरे में नहीं गया, लेकिन तुझे ब्या करना है, ये तुझे अच्छे से पता है, तुझे कैसे पता है, नहीं हसो नहीं, वो हम है, य हमारे जीवन की कहान है, आप सब भी जिस अवस्था में हैं, आप सब को भी काफी अच्छे से पता है कि आगे आपको क्या करना है, हम में से कोई ऐसा नहीं है, जो एक अनेनीत भविश्य में जीने को तयार हो, इतना होसला हम में नहीं होता, हम तो तैशुदा जीवन चाहत हैं, आप उस लड़के के पास जाएए, वो 18 साल का है, उसका कभी किसी लड़की से कोई सम्मंद रहा नहीं, उसे नहीं पता कि लड़की से, स्तिरी से जुड़ने का अर्थ क्या होता है, लेकिन उसे ये अच्छे से पता है कि शादी करनी, अच्छा तुझे कैसे पता है, और तुने कर भी दी, तो तेरा होगा क्या, अचानक एक अबूज चीज तेरे जीवन में आ जाएगी, और सम्हाली तुस्से जाएगी नहीं, इसी बात को उम्र के बिल्कुल दूसरे सेरे पर ले जाओं, तो बिल्कुल वैस्क लोग आते हैं, साथ साल के होंगे, सतर साल के होंगे, जी देखिए, अब विलाई की बेला आ रही है, तो मरने से पहले कुछ ऐसा कर लेना चाहते हैं कि अगले जनम का जुगार हो जाए, या फिर सवर को कहा रहा ठीक ठाक मिल जाए, के साथ वेशन, तुम पहले कभी मरे हो, कितनी बार मरे हो आज तर, अभी तक तो मरे नहीं ऐसा लगाने, तो फिर मरने से डर क्यों रहे हो, सवाल को हलके में मत लीजेगा, सबसे पूछ रहा हो, कोई ऐसा नहीं है, जिसके लिए मौत एक सवाल नहीं हो, और मौत हमेशा भहिश्य में होती है, अतीत में हो नहीं सकती, क्योंकि आप भूत नहीं है, वर्दवान में हो नहीं सकती, क्योंकि अभी भी आप मरे नहीं, तो मौत हमेशा कहा होती है, भहिश्य में होती है, मौत से कभी आप गुजरे नहीं, लेकिन मौत से डर बहुत है, आप जानते क्या हो मौत के बारे में, कि आपको मौत से डर है, आप किस से डर रहे हो, अच्छा डर रहे हो, बता तुदो किस से डर रहे हो, किस से डर रहे हो, हमें ये भी नहीं पता, पर डरे जा रहे हैं, क्योंकि डरना, बड़े प्रचलन की बात है, fashionable है, तुम भी मौत से सब आगे की विवस्था करनी जरूरी है, चाहे 18 साल वाला हो, चाहे 80 साल वाला हो, सब आगे की विवस्था करने में जुटे हुए हैं, प्रिष्ण वो जिसे आगे पीछे से कोई लेना देना नहीं, जो ना पीछे का कायल है ना आगे से आकरांद, आरी बात समझ में, इसलिए उनके जीवन में आपको विरोधाभास ही विरोधाभास देखाई जेंगे, और इसलिए बहुत सारे लोगों को प्रिष्ण सुहाते भ क्रिष्ण की साथ मर्यादा जैसा कुछ है ही नहीं, क्रिष्ण का कुछ पता ही नहीं ये कब क्या कर जाएंगे, आप राम को घर बुलाएं, तो बड़ी आश्वस्ती है, वो आएंगे, ड्राइंग रूम में बैठेंगे, आप शर्बत देंगे, और पी लेंगे, कोई चिर और रास में माहिर हैं, आपके धरवाले वैसे ही उबए हुए हैं आपसे, क्रिष्ण खतरनाक है, लेकिन यदि खतरनाक तरीके से जीना हमें नहीं आता, तो पिर हमें जीना ही नहीं आता, क्रिष्ण पूर्ण इसी लिए हैं, क्योंकि उनके भीतर सारे विरोध समाई हुए हैं, और द्वयत का अर्थ ही यही है, कि उसमें सारे द्वयत समाई हुए हूँ, किसी भी सिरे का यदि आपने निशेध किया, तो जाहिर सी बात है कि उसके विपरीत सिरे से आप आक्रष्ट हो गए। किसी भी चीज को छोड़ने का अर्थी यही होता है, कि आप उसके विपरीत के साथ जुड़ गए। न जुड़ने का सूत्र सिर्फ एक है, न छोड़ो। लेकिन कोई ऐसा नहीं होता, जो साहस पूरवक यह पूछने आए, कि पूरा जीना है, कुछ छोड़ना नहीं, कहीं डरना नहीं। लोग यह दरूर पूछने आ जाते हैं कि देखिए बड़ी आसक्तियां हैं, इनका त्याग कैसे करें। पगलों कोई समझ में ही नहीं आता, कि आसक्ति होती ही इसलिए है, क्योंकि जिससे आसक्ति है, उसके विपरीत से तुम चिड़े बैठे हो। नहीं समझनारी बात। जब दुख से नफरत होगी, जब दुख से समस्या होगी, जब दुख से डर लगेगा, तो जाहिर ही आसक्ति किस से हो जाएगी। अब जब सुख से आसक्ति हो जाएगी। तो अब अपनिशतों की शरण में जाओगी, गीता की शरण में जाओगी। कि देखिए, सुख कैसे छोड़ें। तो कोई समधान नहीं मिलेगा आपको। सुख से यदि आसक्ति हो रही है। तो समधान सिर्फ एक है, दुख से डरो मत। जिसने दुख से डरना छोड़ दिया, वो सुख से चिपकना भी छोड़ देगा। लेकिन हम दुख से तो डरते हैं। और जब उसका परणाम ये दिखाई पड़ता है, कि अब हम सुखा कांक्शी हो गए हैं। मन लगातार सुविधा की और और सुख की और भागता है। तो कहते हैं गलत हो गया। जब छूटता है, तो सुख दुख दोनों एक साथ छूटते हैं। और दोनों एक साथ तैसे ही छूटते हैं, कि सुख में भी पूरे रहो और दुख में भी पूरे रहो। ओसे अध्यात्मिक होने का अर फिर यह नहीं है कि रात से भी तकलीफ भर दिन से ुप यह तो आणी जानी बादе ऑद्धabout被 तकलीफ में यह तो आते जाते मौसम Χाँ जो और अध्यात्मिकों कि धात्मिक होने का अर्थ यह हैं कि रात भी हमारी है और dindi हमारा है अब बहुत आपको मिल जाएंगे जो खहते हैं चान सूरज ये तो सिर्फ मानसिक प्रक्षेपण है ये तो मिध्या ब्रह्म है समाधी में इनका कोई अस्तित तो नहीं समाधिकार्थ ये नहीं है कि रात में भी मुर्दा हो गए और दिन में भी मुर्दा हो गए पूरा जीया नहीं जाता तो हम बड़ी चतुराई पूरवर एक रास्ता निकालते हैं कि पूरे मर ही जाते हैं वो भी नहीं हो पाएगा जो जिया नहीं हो मर भी नहीं पाएगा यह जो पूरी परिकल्पना है भारतिय धर्मों में जीवन उत्तर जीवन की पुनरजनम होगा या कि स्वर्ग नर्ख होगा यह सब सिर्फ यह बताने के लिए है कि देखो अगर पूरा जीओगे नहीं तो पूरा मर भी नहीं पाओगे मरने के बाद भी भटकोगे पूरा बरना है तो पहले पूरा जी लो नहीं तो प्रेट बनके पेड़ पे टंग होगे ना कोई प्रेट है ना कही पेड़ पे टंग ना है परिशारा है प्रतीक है उसको समझे पूरा हमसे कहां मरा जाता है यहां कबीर है बार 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 बोलते रहे कि मरना सीखो अब मरें कैसे पूरा तो कृष्ण जी यह है पूरा मरेंगे भी वही कि सुना है कि पृष्ण का पुलर जन्म हुआ कि मर के यह मुना पे घूम रहे थे कि अर्जुन का पीछा किया तो गए पूरी तरह गए एक क्रिश्न की बुद्ध की निशानी ही यही होती है कि जब वो जाता है तो पूरी तरह जाता है वो पीछे अपने कोई अवशेश कोई निशान नहीं छोड़के जाता है हम जा ही नहीं पाते हम अपने आपको जाने देते ही नहीं हम तो चाहते हैं कि मर भी जाएं तो हमारे पीछे कोई मारा नाम लेवा रह जाए चंपू तु याद रखेगा न मुझे हमारे गाने यही हो आलेक में अपना नाम लिब दो, चोपरास, क्रिश्न को ऐसा कोई लालच नहीं, जब जी लिया पूरा तो अब क्या लालच बचा, जब पी लिया पूरा तो अब क्या प्यास बची, अब क्यों कहें कि कोई हमारा नाम ले, अब क्यों कहें कि समय में हमारी याद आगे बढ़ती रहें, अग्ये की बड़ी सुन्दर पंक्तिया हैं इसमें कि क्यों पात्र जगत की शगधा की मेरी ज्मिलिसी याद रहें, क्यों पत्र रहे प्रशस्त मेरा, मेरा उंचा प्रासाद रहे, क्यों पात्र जगत की शगधा है, मेरी ज्मिलिसी याद रहें, मैंने आहुती बन कर देता, जो आहुती बन लिया, जो पूरी तरह जी लिया, वो फिर यह नहीं चाहता है, कि उंचा प्रासाद बने, कि लोग याद रखें, कि रिटायर्मेंट के बाद की जराई हो जना बना लो, कितने पैसे आएंगे, कि बेटी का दहेज जोड़ लो, नहीं दहेज नहीं, आजकर उसको क्या बोलते हैं, तोफा, क्रिश्न नर्तक हैं, पर उनका नृत्य न विवस्थित हैं न आयोजित हैं, मानसिक नहीं है उनका, पूरा है, कहीं है, क्रिश्न की तरह जीए, क्रिश्न की तरह जीए, आप लगातार किसी की तरह ही जीए हैं, जो भी आपके आदर्ष है, जो भी आपके शिक्षत रहें हैं, जहां कहीं भी आपको प्रेना मिलती रही है, जो कोई भी आपके हावी रहा है, आप लगातार उसकी तरह ही जीए है आप अभी भी किसी की तरह जीना चाहते हैं कृष्ण किसकी तरह जीए थे कृष्ण किसकी तरह जीए थे कृष्ण की तरह तो आप कृष्ण बन जाएंगे कृष्ण की तरह जी करके जबकि कृष्ण किसी और की तरह नहीं जीये थे पर देखी अभी भी सवाल यही है कि किसकी तरह जीयें क्या किसी की तरह जीयें कृष्ण के जीवन में कोई निशकर्ष नहीं था निशकर्ष तो अन्त होता है मृत्य होता है पर हमें निशकर्शों की बड़ी चाहर है ती योगि निशकर्शों में सुविधा है निशकर्शों का अर्थ होता है कि अब आगे जागरुक नहीं रहना आखरी बात पता चल गई कुल स्टॉप लग गया विरांग निशकर्श क्यों चाहिए निशकर्श की चाहर ही तो हमारे डर का सूचक है और यदि निशकर्शों में ही जीना हो तो क्यों साथ मिलें क्यों बैठें क्यों इतनी लंबी चर्चा करें एक पंक्ति का निशकर्श आपके घर भिजवा देंग प्रेम का क्या निश्कर्ष होता है क्यों किसी के साथ तीन प्रेम पूर्ड घंटे बिताओ उसका जो निश्कर्ष होता हो वो एक मिनिट में उसको बता दो बोलिए जीवन का क्या निश्कर्ष है जो भी निश्कर्ष है वो पता कर लो जीवन खतम करो पर निशकर्ष हमेश चाहिए। निशकर्ष एक बार मिल गया, तो अरहाम से पड़े रही हमें पता है। निशकर्ष नहीं होते जीवन में, जीवन में सतत जीना होता है, सतत जानना होता है। जानकारी और जानते रहने में अंतर है जानकारी एक बार को मिल सकती है जानते रहना एक चिरंतर प्रक्रिया है वो कभी पूरी नहीं होती लगाता है जानते रहिए जानना रोक मत दीजिए कहीं पर विराम मत लगाईए कभी कैमर्ती जिये कि मुझे समझ में आ गया समझते रहिए यही क्रिश्म अक्तों है अगर क्रिश्म के तरह दिस्कोर से अगरने लगे तो कैसे उसका प्लाइनिंग तो करने पड़ती है अगर आपको यह लगता हो कि वह आपके बिल्कुल काम आ गई है आप दिल से संतुष्ठ हो उससे तो जैसा चल रहा चलते रहने देजिए क्रिश्म अक्तों का मतलब यह नहीं होता कि पहले एक प्रकार की योजना बनाते थे और अब दूसरे प्रकार की योजना बनाएंगे वो कोई नई योजना नहीं है वो योजना से मुक्ति है और योजना से मुक्ति का सवाल तभी पैदा होता है जब आप पहले योजना बत्ध जीवन से उब जाएंगे अगर अभी उबे नहीं तो जैसा चल रहा है चलने दीजिए सट्य उन्हीं के लिए है जो सीमाओं से उब गये हों गैराई उन्हीं के लिए है जिने अब उथले पन में चैन न मिलता हो अगर यदि उथला पन ही आपको अभी भा रहा है तो आप सटैंपर ही रहें उसमें क क्रिश्न कोई लुभावना आदर्श नहीं है कि देखो वो ऐसा जीए थे तो चलो हम सब भी उन्हीं कानुगमन कर लेते हैं ऐसे ही अंभी जीना शुरू कर देते हैं क्रिश्न शिर्फ निशेद हैं हमारे तरीकों का क्रिश्न पूर्ण होते हैं पूरी आदादी हैं वो हमें बस ये याद दिलाते हैं कि तुम जैसे जी रहे हो क्या वाकई उसमें मजा हैं वो ये नहीं कहते कि तुम मेरे पीछे पीछे आओ वो सिर्फ पूछते हैं कि जड़ा देखना किस किस के पीछे चले जा रहे हूँ हम बहुतों के पीछे चले जा रही है क्रिश्ण हमारे दुश्मन नहीं है कि हमसे कहेंगे कि इतनी लंबी कतार है जो तुम्हारे मालिकों की उसमें तुम एक मालिक को और शुमार कर लो क्रिश्ण तो हमसे पूछते है कि क्या जरूरी है है कि तुम इतने मालिकों के गुलाम रहो क्या जरूरी है कि पूरी सामाजी के वस्था मानसिक आडंबर कि संसकार के बोज कि दुनिया भर की मर्यादाएं और जिम्मेदारियां धार्मिक वरजनाएं जो तुमने पकड़ रखी है जिनको तुमने अपना दारा बना रखा है उनके साथ जियो क्या ये जरूरी है वो सिर्फ पूछ रहे है जवाब आपको देना है यदि जवाब यही है कि हाँ जरूरी है तो किसी को कोई आपक्ति नहीं है ये भी खेल का हिस्सा है कि कुछ लोग अभी उल्जे उल्जे ही रहें उसमें कुछ गलत नहीं हो गया है ये सारी बाते उनके लिए हैं जो तयार बैठे हो दर्वाजा निश्चित रूप से खोला गया है पर उनहीं के लिए जो तयार बैठे हैं प्रवेश करने को जिनने अभी कमरा ही सुहा रहा है जिनने अभी दिवारे ही सुहा रही है उनके लिए दर्वाजे का कोई प्रयोजन नहीं है अभी तो आपको दिवारे ही अच्छी लगती है तो ठीक है आप दिवारों को ही सजाए रंग रोगन करें फूल माला चड़ाएं ठीक प्रिश्म कि दर्वाजा है कि कृष्ण आमंत्रण कि आमंत्रण सुईकार करना है या नहीं वो आपके उपर है और फिर द्यार दिला रहा हूं कृष्ण यह आमंत्रण नहीं है कि तुम कृष्ण के अन्याई हो जाओ कोई भी संथ, कोई भी अवतार, कोई भी गुरु कभी इच्छुक नहीं होता है अन्याई इकठा करने में कृष्ण हित एक चुन है वो हित चाहते हैं और हित हमारा इसी में है कि अपनी दासता छोड़ दें अन्याई तो हम रहे ही आहीं है बड़े समय कर दो हमी अन्याई अन्याई कर दो